हलो दोस्तों वेलकम टू साइसेक्स्प्रेनर चैनल और आपको मैं दे रहा हूँ टी जी टी एक्जाम के लिए इंपोर्डेंट कोशन ये जो कोशन है वो डिफरेंट डिफरेंट एक्जाम में अलग-अलग इयर में आयो हुए कोशन है और कोशनों को शुरू करने से पहले ब क्यासोति में शुरू और आपको इंपोर्डेंट कोशन दीए जाते रहें तो चलिए कोशन नमबर वन पहला कोशन स्टार्ट करते हैं इतो देख़िए इसवीस हैं किसी दूरदर्शी की आबर्दन छम्ता में ब्रद्धी की जा सकती है तो दूरदर्शी की आबर्दन छम्ता में किस प्रकार से ब्रद्धी की जा सकती है नमबर वन फोकस दूरी बढ़ाकर दूसरा उच्छ शक्ती की नेत्रिका लगाकर तीसरा कम शक्ती की नेत्रिका लगाकर या चौथा वस्तू की दूरी को बढ़ाकर तो किस प्रकार से आबर्दन छमता को परिवर्चत किया जा सकता है तो चलिए इसका अंसर देखते हैं तो देखिए दूदर्शी की आवर्दन चमता निम्र प्रकार से बढ़ाई जा सकती है नमबर बन आपजेक्टिब लेंस के फोकस दूरी बढ़ाकर यानि कि वस्तू की ओर जो लेंस होता है आपजेक्ट लेंस उसकी फोकस दूरी को बढ़ाकर आवर्दन चमता को बढ़ाया जा सकता है सेकंड आपका है आई पीस की फोकस दूरी घटा कर यानि कि जो आई की तरफ मारम नेत्र की तरफ जो आई पीस होता है उसकी focus दूरी को घटा कर दूरशी की आबर्दन चमता को बढ़ाया जा सकता है और तीसरा factor है आपका उच्छ power के IP को fit करके अगर IP को उच्छ power का रखेंगे तब भी दूरशी की जो आबर्दन चमता है उसको बढ़ाया जा सकता है तो इस थरीके से अगर हम देखें तो हमारा जो second option है उच्छ शक्ति के नेत्रिका लगा कर दू दर्शी की आबर्दिन चमता में ब्रधी की जा सकती है तो हमारा जो जो second option है ये आपका right option होगा next देखिए second question देखते हैं next देखिए question number two विवर्तन वा अपवर्तन संकेत करते हैं diffraction and refraction indicates that क्या indicate करते हैं क्या संकेत करते हैं तो तरंग प्रकृती को संकेत करते हैं कण प्रकृती को या तरंग प्रकृती और कण प्रकृती दोनों को संकेत करते हैं या चौथा आपका उप्योक्त में से कोई नहीं तो देखे इसका जो राइट ओप्शन होगा वो है ओप्शन नमबर ए जो विबर्तन है और अपवर्तन ये तरंग प्रकृति को संकेत करते हैं जबकि कॉम्टन प्रभाव तथा प्रकाश बज़त प्रभाव कड़ की प्रकृति को प्रदर्शत करते हैं तो हमारे कोशन में ये जो फर्स्ट ओप्शन है तरंग प्रकृति ये आपका राइट ओप्शन होगा डिफ्रेक्शन एंड रिफ्रेक्शन इंडिकेट the wave nature of the light तो इसमें आपका जो a option होगा ये right option होगा next question देखिए next देखिए question number third यदि x equal to a sin omega t plus pi y 6 तथा x dash equal to a cos omega t तब दो तरंगों के बीच का कलांतर क्या होगा जब यह आपको x के विस्थापन समिकन्द दे रखे हो तो कलांतर क्या मान क्या होगा तो चलिए इसका answer देखते हैं तो देखिए इसका answer x equal to a sin omega t plus pi by 6 में ये जो pi by 6 है ये इसकी कला है तो phi equal to पहला जो कलांतर है वह आपका pi by 6 है और x dash equal to a cos omega t और इसको अगर आप sin में convert करते हैं तो a sin omega t plus pi by 2 है ये तो इसका जो दूसरा जो कला है वो pi by 2 है तो देखिए पहली कला आपकी pi by 6 और दूसरी कला जो हो गई वो pi by 2 हो गई इन दोनों में कलांतर निकालिए कलांतर निकालिए यानि कि face difference तो pi by 2 minus pi by 6 करेंगे तो आपका answer आएगा pi by 6 तो कलांतर जो है वो pi by 6 का है तो हमारे दीए हुए option में ये जो second option है भी pi by 6 इसका right option होगा next देखिए question number 4 next देखिए question number 4 दो निकटवर्ती कुझी एक साथ दबा दी गई इनके द्वारा उत्सरजित स्वरों की आबरतिया N1 तथा N2 है प्रति सेकेंड सुने गए वही विस्पंद के बराबर होता है तो आपका जो option number 3 है N1 माइनस N2 ये आपका right option होगा यानि कि प्रति सेकेंड विस्पंदों की जो संख्या होगी number of beats per unit time ये आपका N1 माइनस N2 होगा तो आपका third option right option होगा next देखिए question number 5 next देखिए 5 यदि 240 A वा B एक साथ धुनित किये जाते हैं तो ये 4 विस्पंद प्रति सेकेंड उत्पंद करते हैं A पर थोड़ा सा मूम लगाने पर पुने हैं दोनों को एक साथ धुनित करने पर ये 2 विस्पंद प्रति सेकेंड उत्पंद करते हैं A की आबरती 256 हर्ट है तब आपसे पूछा है B की आबरती कितनी होगी तो देखिए जब A और B को एक साथ बजाते हैं तो प्रारमे में 4 विस्पंद सुनाई पड़ते हैं और बाद में मुम लगाने के बाद में केबल 2 विस्पंद सुनाई पड़ते हैं तो देखिए चलिए इसका आंसर देखते हैं तो देखिए पहले जो A की आबरती थी 256 हर्ट थी और Np की अज्यात की आबरती निकालें तो N A प्लस माइनस X और X इसमें बिस्पंदों की संख्या है X की बेलू यहाँ पर 4 रखेंगे तो यहाँ पर जो संभब आबरतीया हैं वो 260 हर्ट और 250 हर्ट सो की होंगी और आपसे देखिए दे रखा है कोशन में कि मुम लगाने पर जो विस्पंद हैं वो कम हो जाते हैं यानि कि जो beats हैं वो decrease हो जाते हैं तो हमारा इन में से right option होगा 252 इसका right option होगा तो हमारे दीए हुए कोशन में यह जो B option है 252 इसका right option होगा चलिए next question देखते हैं question number 6 next देखें question number 6 L लंबाई की तनी हुए डोरी जिसको दोनों सिरों पर कशा गया है में lambda तरंग देर की अग्रगामी तरंगें स्थापित हो सकती है जबकि L का मान होगा यहां N एक पुलांग संख्या है तो देखें इसका answer कैसे निकालेंगे अगर हम तनी डोरी की बात करें और इसे कम बल लगा कर इसमें vibration करें तो देखें इसमें प्रारंब में दो node यानि कि दो निस्पंद इसके सिरों पर और एक प्रेस्पंद बनता है एक anti node बनता है तो जैसा आप जानते होंगे कि जो node होता है वहाँ पर विस्थापन कम से कम होता है 0 होता है और anti node में विस्थापन सबसे ज़्यादा स्यादा होता है और दो निस्पंदों के बीच की यानि कि 2 nodes के बीच की जो distance होती है वो lambda upon 2 होती है तो आपकी जो L है लंबाई वो lambda upon 2 के बराबर होगी और इसकी डोरी को अगर हम और ज्यादा compute करा दें तो अगर इसके अंदर 3 nodes और 2 anti-nodes बने तो तो देखिए उस condition में हमारी जो length होगी 2 lambda upon 2 के equal to होगी और हमाई डोरी में odd और even दोनों प्रकार के mode बनते हैं तो अगर हम n mode की बात करें n mode के लिए तो L equal to n lambda upon 2 यानि कि sum और विसम दोनों प्रकार के सन्नादी बिनते हैं यहाँ से lambda की value निकालिए तो lambda equal to 2L upon n होगा हमारे दिये हुए option में जो third option है यह इसका right option होगा next question देखिए next देखिए question number 7 जब श्रोत एवं प्रेच्छक दोनों गतिमान है तो आबरती में अभासी परिवरतन ग्याद करने संबंधी कौन सा नियम है option आपको दे रखे है Doppler effect, Huygens law, Newton's law या Galileo law तो देखिए इसका जो right option होगा वो Doppler effect श्रोत और श्रोता के बीच सापेक्ष गति के कारण धोनी की आबरतियों में जो अंतर होता है अंतर पाया जाता है यदि दोनों के बीच सापेक्ष गति ही होती है तो इस प्रभाव को हम लोग Doppler का प्रभाव कहते हैं इसलिए हमारा जो option number A है ये इसका right option होगा जब श्रोत और श्रोता दोनों ही गति मान होते हैं तो Doppler प्रभाव कार करता है next question देखिए, question number 8 next देखिए, question number 8 बिन्दू आबेश के लिए बैदोच्हेत के तीबरता E दूरी R के साथ परिवर्चत होती है किस प्रकार से परिवर्चत होती है ये जो आपको चार option दे रखे हैं इसमें से आपको टिक करना है तो देखिए, इसका answer देखते हैं तो देखिए, बैदोच्हेत के तीबरता किसी point पर intensity of electric field depend करता है electric charge पर और इसके distance पर square of their distance तो देखिए, किसी point पर बैदोच्हेत के तीबरता दूरी के वर्ग के वित्करमानुपाती होती है यानि कि वित्करम वर्ग के नियम का inverse square law इसमें work करता है तो हमारा E-P directly proportional 1 upon R square right option होगा तो हमारा जो A option है इसमें हमारे question में ये right option होगा next देखिए question number 9 पर आते हैं next देखिए question number 9 ये gauss की theorem से है एक घनाकार box को plus q आबेस दिया जाता है एक दीबार से निर्गत हो रहे flex का मान क्या होगा तो केबल एक दीबार से अगर निर्गत flux है एक side से एक face से निर्गत flux है तो उसका मान कितना होगा तो देखिए जैसा आप जानते हैं कि अगर बीच में plus का q आबेस रखा हो तो कुल flux का मान गौस की theorem से कुल आबेस का 1 upon epsilon 0 गुना होता है और आप से ये पूछा है कि बल एक face से यानि कि एक प्लस्ट से कितना flux निकलेगा एक दीबार से कितना flux निकलेगा तो कुल flux का ये 1 upon 6 part होगा तो हमारे option में ये जो D option है इसका वो right option होगा next question number 10 next देखिए question number 10 एक बैदो दुद्रूब से इसकी अक्षिय स्थती में इससे कुछ दूरी पर इस्थित एक आवेश बल f का अनुभाव करता है यदि दूरी दुगनी कर दें तब आवेश पर बल कितना होगा तो देखिए अक्षिय स्थती में आप से पूछा है बल का मान किस प्रकार बदलेगा जब दूरी का मान बदल जाए तो चलिए इसका अंसर देखते हैं तो देखिए अक्षिय स्थती में यहाँ माइनस क्यूब प्लस क्यूब यह बैदो दुद्रूब है दुद्रूबों के बीच के दूरी 2L और इसके सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पर यहाँ हमने माना कि पी बिंदू है तो अक्षिय स्थती में बैदो चलिए के तीब्रता जो होती है E P 1 अपॉन 4 पाई अपसलन नॉट 2 P अपॉन आर क्यूब होती है और अगर हम बल देखें तो F equal to Q E होता है तो Q 0 और E P Q 0 यहाँ पर एक परिक्षन आवेश है यहाँ बैली रखेंगे E P की तो 1 अपॉन 4 पाई अपसलन नॉट 2 P Q 0 अपॉन आर क्यूब यहाँ से देखिए बल कमान जो दूरी के घनमूल के बिद्क्रमानु पाती है तो यहाँ से अगर हम दो समिकर्ण निकालें तो देखिए F1 upon F2 equal to R2 upon R1 का होल क्यूब है F1 पहला बल है F2 आपको निकालना है और जो R2 है वो 2 R1 है यानि कि दोगनी उसके दूरी कर दी R1 को R1 रखा और यहाँ क्यूब लगा लिजिए R1 से R1 कैंसल 2 का होल क्यूब 8 होता है 8 upon 1 तो हमारा जो आंसर है बाद में जो बल होगा वो पहले बाले बल का 1 upon 8 पार्ट हो जाएगा यानि कि 1 बटे 8 में भाग हो जाएगा तो हमारे दी हुए कोशन में जो D option होगा F upon 8 इसका right option होगा तो दोस्तों ये थे कुछ आपके important question जो TGT exam में लगातार आई हुए question है जिन्होंने चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल को subscribe कर लीजिए well icon को press कर दीजिए जिससे लगातार important आपको question मिलते रहे Thank you